नमस्कार मित्रों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। हाजिर हूँ मैं jim corbett की एक बहुत ही मार्मिक कहानी के साथ। दोस्तों, कुछ लोगों ने मुझे सुझाव दिया था कि वीडियोस में मेरी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है, इसलिए मैं कोई एक्सटर्नल माइक यूज़ करूं। उनकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूं कि ये कॉलर माइक मैं कई दिनों से यूज़ कर रहा हूं। इससे पहले बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने, बहुत सारे व्यूअर्स ने ये कंप्लेन की थी कि वीडियो में आवाज़ की प्रॉब्लम है, आवाज़ गूंज रही है। तो उसके बाद मैंने ये कॉलर माइक यूज़ करना शुरू किया। उसके बाद मेरे ख्याल से आवाज़ ठीक ठाक है, क्योंकि वीडियो अपलोड करने से पहले मैं भी सुनता हूँ और उसके बाद किसी व्यूअर की ये कोई कंप्लेन नहीं आई। हाँ, कुछ दिन पहले एक व्यूअर ने ज़रूर लिखा था कि आवाज़ कुछ डिस्टर्ब हो रही है, कि कहीं पर ज़्यादा हो जाती है, कहीं कम हो जाती है। अब मुझे पता नहीं इसका कारण क्या है, क्योंकि उनके सुझाव के अकॉर्डिंग मुझे एक्सटर्नल माइक यूज़ करना चाहिए, जो मैं ऑलरेडी कर रहा हूँ। दोस्तों, कई व्यूअर्स ने ये भी कमेंट दिया था कि jim corbett के समय में या उसके बाद कई इंडियन शिकारी बड़े-बड़े हुए, उनका नाम नहीं दिया गया और jim corbett या एंडरसन को अननेसेसरीली ज़रूरत से ज़्यादा फेम दिया गया। मुझे नहीं पता फेम किसने दिया, क्या दिया। मैं सिर्फ ये जानता हूँ कि मैंने कॉर्बेट की किताबें पढ़ी, मुझे किताबें पढ़ने का शौक़ है। शुरू शुरू में हम प्रेमचंद की किताबें पढ़ते थे, तो प्रेमचंद की बहुत सारी किताबें पढ़ी। उसके बाद डैनियल डीफो के उपन्यास पढ़े, फिर कॉर्बेट की कहानियाँ पढ़नी शुरू की, उनकी सारी किताबें पढ़ी, उसके बाद एंडरसन की पढ़ी। तो कॉर्बेट की किताबें पढ़ने के बाद मुझे जो उनके व्यक्तित्व के बारे में पता चला, वो उससे पहले मुझे जानकारी नहीं थी। एक महान व्यक्तित्व थे और जो लोग इस तरह के कमेंट पास कर रहे हैं, मैं उनसे भी निवेदन करूंगा कि जब तक वो कॉर्बेट की सारी किताबें पढ़ न लें तब तक अपने कमेंट्स रिजर्व रखें। और इससे पहले कि हवा में कमेंट्स कर दें या किसी को सुन के या मुझे सुन के कुछ कमेंट कर दें, ये ठीक नहीं है। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप कॉर-, कॉर्बेट की किताबें पढ़िए। उनकी किताबें पढ़ के आपको कॉर्बेट के बारे में ही नहीं, उत्तराखंड, कुमाऊं और पहाड़ों के जनजीवन के बारे में, पहाड़ों के जो तलहटी है, भाबर तराई का इलाका है, उसके जनजीवन के बारे में भी बहुत कुछ पता चलेगा। बहरहाल आगे बढ़ते हैं आज की कहानी में। दोस्तों, ये कहानी है एक व्यक्ति की जिसका नाम बुद्धू था।
हमारे यहाँ ट्रेडिशनली लोगों के नाम रख दिए जाते हैं, जैसे पिछली कहानी में मैंने बताया था, जो किरदार था उसका नाम पनुआ था। इस तरह के नाम हमारे यहाँ ट्रेडिशनली दिए जाते रहे हैं, ख़ासतौर से गाँव में। तो उसी नाम से व्यक्ति जाने जाते थे। तो ये जो व्यक्ति था उसका नाम बुद्धू था, एक दलित समाज से था और कॉर्बेट के पास नौकरी मांगने के लिए गया था। कॉर्बेट कहते हैं कि उसकी उम्र लगभग चौंतीस पैंतीस साल की रही होगी। उसकी पत्नी थी और उसके दो बच्चे थे। जब वो उनके पास काम मांगने के लिए आया तो कॉर्बेट ने उसे काम दे दिया मोकामे घाट में, जहाँ पर कॉर्बेट रेलवे का काम करते थे। रेलवे के वैगन्स में जो कोयला भर के आता था उनको दूसरे ट्रेन्स में ट्रांसफ़र करते थे। उस ज़माने में भारत से कोल एक्सपोर्ट होता था और चूँकि वो काम ऐसा था जहाँ पर पुरुष और मर्द दोनों काम करते थे, तो बुद्धू की वाइफ को भी वहाँ काम मिल गया था। तो दोनों काम करते थे सोलह सोलह घंटे। झाड़ों के मौसम में तो तब भी ठीक ठाक था, लेकिन गर्मियों में वो काम बहुत ही दर्दनाक था, क्योंकि गर्मी से वैगन भी तप जाते थे जो लोहे के बने थे। प्लेटफॉर्म जो थे उन पर भी कुछ बिछा नहीं था, पत्थर थे वो भी तपे रहते थे, और पर, उस पर नंगे पैरों चल के इनको कोयला एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना था। तो कॉर्बेट कहते हैं कि बुद्धू और उसकी वाइफ बहुत काम करते थे। सोलह सोलह घंटा काम करने के बाद वो अपने टेंट में जाते थे, घर में जाते थे, जो मैंने उन लोगों को दिया हुआ था। यह काम उनके लिए बहुत ज़्यादा भारी था और काम इस तरह था कि पहले दिन व्यक्ति काम करता था तो जब दूसरी सुबह को उठता था तो उसके कमर में दर्द रहता था, हाथ पैरों में दर्द रहता था, हाथों में छाले पड़ जाते थे। दूसरे दिन फिर काम करता था तो उसे और दर्द होता था और कुछ दिनों बाद फिर उसकी जो एक जिद्दोजहद होती थी ज़िंदा रहने की, अपने परिवार का पेट भरने की, उस जिद्दोजहद के बेसिस पर ही वो काम कर सकता था। तो यही जिद्दोजहद बुद्धू और उसकी पत्नी की भी थी। तो कॉर्बेट कहते हैं कि एक बार उन्होंने हिम्मत करके उनसे पूछ लिया बुद्धू और उसकी पत्नी से, यह काम उनके लिए बहुत ज़्यादा दर्दनाक है, बहुत ज़्यादा भारी है, वो कोई और काम क्यों नहीं ढूंढ लेते।
कॉर्बेट कहते हैं, बुद्धू ने जवाब दिया कि किसी और काम में उन्हें आज तक इतना पैसा नहीं मिला जितना यहाँ उन्हें दिहाड़ी मिल रही है, इसलिए वो कहीं और नहीं जा रहे हैं। तो कॉर्बेट ने फिर उनको काम करने दिया। तो इस तरह उनकी दिनचर्या चल रही थी। तो एक दिन कॉर्बेट कहते हैं कि एक पोस्ट कार्ड आया उनके गांव से और बुद्धू और उसकी वाइफ जितनी जल्दी वहाँ काम ढूंढने आए थे उतनी जल्दी वहाँ से चले गए। तो उनका जो मुनीम था, जिसको कॉर्बेट ने मुनीम बनाया हुआ था, उसका नाम चमारी था। चमारी ने कॉर्बेट को बताया कि उसके गांव से बुलावा आया था, वो चला गया। और उसके कई महीनों बाद फिर बुद्धू वापस आया, फिर काम में लग गया, फिर उसी तरह काम करने लगा जैसे वो पहले करता था। इस तरह काम करते करते कुछ महीनों बाद वो फिर चला गया। तो इस तरह जब कई बार ऐसा हो गया तो कॉर्बेट ने उनके जो हेडमैन था, मुनीम था चमारी, उससे पूछा कि ये क्यों चला जाता है अचानक काम छोड़ के। चमारी ने उसे बताया कि उसके गांव से एक पोस्ट कार्ड आता है जिसमें लिखा होता है कि फसल तैयार है, फसल काटने के लिए आ जाओ। तो कॉर्बेट ने चमारी से कहा कि अगली बार जब इसके कोई पोस्ट कार्ड आए गांव से तो आप मुझे बताना, उससे पहले इनको जाने मत देना। तो जब अगली बार पोस्ट कार्ड आया तो कॉर्बेट ने बुद्धू को साथ में लिया और उससे पूछा कि मामला क्या है। तो बुद्धू ने उसे बताया कि मेरे दादाजी ने गांव के साहूकार दो रुपये उधार लिए थे, जिसमें उसने दो रुपये उधार लिए, एक रुपया साहूकार ने पहले ही अपने पास रख लिया एडवांस ब्याज के रूप में, और एक रुपया बुद्धू के दादा को दिया। और उसके बाद कुछ पेपर्स पे उसके दादा के अंगूठे के निशान ले लिए। उसके बाद उसके दादा दो तीन महीने में कुछ न कुछ आने चुकाते रहते थे, लेकिन वो जो कर्ज दिया था वो कम नहीं हुआ, वो बढ़ता ही गया। बढ़ते बढ़ते वो पचास रुपये हो गया। उसके बाद उसके दादाजी की डेथ हो गई तो कर्जा उसके बाप पर आ गया, बुद्धू के बाप पर। तो साहूकार ने उसके बाप के अंगूठे के निशान ले लिए उसके बाद उसके बाप ने कोशिश की वो कर्जा चुकाने की। जब भी उनके पास कुछ आने होते थे चुकाने के, वो चुकाते थे। लेकिन जब उसके बाप की मृत्यु हुई तब वो कर्जा हो चुका था एक सौ पचास रुपये और ये कर्जा उसके बाद बुद्धू पे आ गया। और, और इसी बीच जो पुराना साहूकार था बूढ़ा, उसकी भी मृत्यु हो गई। उसके बेटे ने उसका काम संभाल लिया। और जब मृत्यु हो गई तो बुद्धू को उसके बेटे ने बुलाया और उससे कहा कि कर्जा बहुत बढ़ गया है, उसके लिए दूसरे स्टैम्प पेपर्स बनाने पड़ेंगे, लिहाजा उसे उसके लिए फ़ीस देनी पड़ेगी। तो बुद्धू एग्री कर गया, लेकिन उसके पास पैसा देने को था नहीं। तो साहूकार के बेटे ने वो पैसा अपनी तरफ से दिया और उसको उसके पुराने इंटरेस्ट में जोड़ लिया और सब कुछ मिला के जो पुराना पैसा देना था उस पर कुछ और ब्याज लगा के वो पैसा बुद्धू के सिर पे चढ़ गया। और इस बीच साहूकार के बेटे ने उससे कई पेपरों पर स्टैम्प करवा लिए, अंगूठे के निशान ले लिए और उसके अलावा उसने एक अलग सा एग्रीमेंट उससे बनाया। उससे ये कहा कि ये स्टैम्प पेपर की ड्यूटी वो दे नहीं दे, दे नहीं पा रहा है, इसके बदले में वो हर साल उसको फसल काटने में मदद करेगा और उसके बदले में साहूकार उसे कोई पैसा नहीं देगा। और इस एग्रीमेंट पर भी बुद्धू ने अंगूठा लगा दिया। और अब माजरा यही था कि बुद्धू यहाँ आता था, जॉब करता था कोयले के ट्रांसफ़र में रेलवे स्टेशन पर, और जब फसल का समय होता था तो साहूकार गांव से पोस्ट कार्ड लिखता था, जो पास पोस्ट कार्ड उसके पास आता था और बुद्धू अपनी वाइफ को लेके गांव जाता था। दो तीन महीने उसकी फसल काटने में उसकी मदद करता था, उसकी फसल काटता था। जब फसल कट जाती थी तब थका मादा वो वापस आके फिर दोबारा ये काम करता था। तो जब कॉर्बेट ने उससे पूछा कि अभी तक उसने क्या कुछ पैसा चुका पाया, तो बुद्धू ने कहा कि मेरी तो कोई इनकम थी नहीं, मैं कहाँ से चुकाऊँ, मैं कुल अभी तक पच्चीस रुपया उसको दे पाया हूँ। तो बुद्धू की पूरी बात सुनने के बाद कॉर्बेट ने उसको कहा कि वो कोशिश करेंगे कि वो कैसे उसकी मदद कर सकते हैं। मीन टाइम बुद्धू ने कॉर्बेट को ये भी बताया कि गांव में उनके एक वकील है, उसका पता उसने कॉर्बेट को बताया। तो बुद्धू के जाने के बाद कॉर्बेट ने एक लेटर लिखा उस वकील को तो कुछ दिनों बाद वकील का जवाब भी आया और उसकी भाषा से ये लगा कि वो कॉर्बेट के साथ सहयोग करने को तैयार है। और मीन टाइम उन्हें ये भी पता चला कि वकील और साहूकार की किसी बात को लेके तनातनी हो गई है और साहूकार ने वकील को किसी बात से बेइज्जत किया था, इसलिए वो भी उससे बदला लेने को तैयार है। तो बहरहाल कॉर्बेट ने जब उससे इंक्वायरी की कि क्या हुआ और इसको कैसे रिजॉल्व किया जा सकता है, तो वकील ने बताया कि जो पुराना एग्रीमेंट है साहूकार के बाप का और बुद्धू के बाप का, वो एग्रीमेंट इनवैलिड हो चुका है, क्योंकि उसमें बुद्धू के बाप के अंगूठे के निशान हैं और अंगूठे के निशान वाला जब इस दुनिया में नहीं है तो वो डॉक्यूमेंट ऑलरेडी इनवैलिड हो गया। लेकिन साहूकार के बेटे ने चालाकी से कई डॉक्यूमेंट्स पे बुद्धू के अंगूठे के निशान ले लिए। बुद्धू पढ़ा लिखा था नहीं, उसे पढ़ना आता था नहीं और गरीब था, छोटी जात का था, दलित था, इसलिए उसको मजबूर करके साहूकार ने जगह जगह निशान ले लिए अंगूठे के। और अब जो डॉक्यूमेंट्स में अंगूठे के निशान बुद्धू ने लगाए हैं वही डॉक्यूमेंट वैलिड माने जाएंगे और उसके अकॉर्डिंग बुद्धू को साहूकार को कुछ पैसा देना है और बुद्धू ने वो स्वीकार कर लिया है, ऑलरेडी वो पच्चीस रुपये दे चुका है, लिहाजा इसमें कुछ पैसा उसे देना पड़ेगा। तो कॉर्बेट ने पैसा भेजा वकील को और उससे कहा कि वो पैसा साहूकार को दे देना और वहाँ से उससे डॉक्यूमेंट ले ले। तो साहूकार ने जो कर्जे वाले डॉक्यूमेंट थे वो तो दे दिए, लेकिन जो अलग से उसने कुछ डॉक्यूमेंट बनाए थे जिसमें उसने चालाकी से या बेईमानी से बुद्धू के अंगूठे के साइन ले लिए थे, वो उसने दिए नहीं। तब कॉर्बेट ने उसको वकील के थ्रू धमकाया कि वो उसके ऊपर फ्रॉड का केस करेगा। तो जब सख्त धमकी उसे दी गई तब उसने वो डॉक्यूमेंट वकील को दे दिए। तो कॉर्बेट कहते हैं कि कुल दो सौ पच्चीस रुपया उन्हें अपनी जेब से पे करना पड़ेगा पड़ा, जिसमें साहूकार को भी दिया गया और उसमें वकील की भी फीस थी। और जितने भी डॉक्यूमेंट साहूकार के बेटे के पास थे जिन पर उसने बुद्धू के अंगूठे के निशान लगवाए थे, वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट एक लिफाफे में कॉर्बेट के पास आ गए। कॉर्बेट ने बुद्धू को बुलाया और उससे कहा कि ये सारे डॉक्यूमेंट हैं जिस पर तुमने अंगूठे के निशान लगाए थे, तुम इसे पकड़ो और मैं माचिस जलाता हूँ, इन्हें आग लगा देता हूँ।
कॉर्बेट कहते हैं कि बुद्धू ने कहा कि साहब इन्हें आग मत लगाइए, इन्हें आप रखिए, क्योंकि अब मैं आपका गुलाम हूँ। कॉर्बेट ने कहा कि ठीक है, आप चाहते हैं इनको आग न लगाऊं तो आप रखिए इन डॉक्यूमेंट्स को, और आज से तुम एक फ्री इंसान हो, तुम पर कोई कर्जा नहीं है। कॉर्बेट कहते हैं कि बुद्धू ने वो डॉक्यूमेंट अपने हाथ में लिए और झुक कर उसने मेरे पैर छुए और मुझसे ये भी कहा कि सर एक दिन मैं आपकी पाई पाई चुकाऊंगा। उसके बाद मेरे पैर छूने के बाद वो लौटा और अपने घर की तरफ जाने लगा। उसके आंखों में, आंखों से आंसू बह रहे थे और वो इतने आंसू थे कि वो ढंग से चल भी नहीं पा रहा था। कॉर्बेट कहते हैं कि ये एक सिंपल एक उदाहरण था, ऐसे कई लाखों लोग हिंदुस्तान में हैं, उस समय थे, जो इस तरह से कर्जे में फंसे हुए थे, साहूकारों के नाजायज़ कर्जे में फंसे हुए थे और उनको पीढ़ियों तक कभी ये उम्मीद नहीं थी कि उनकी पीढ़ियां कभी ये कर्जा चुका पाएंगी। तो दोस्तों, जब हम कॉर्बेट या अंग्रेज़ों के बारे में कमेंट करते हैं तो हिंदुस्तानी होने के नाते हमें भी आईना देखने की ज़रूरत होती है कि हमारे अंदर भी कितनी कमियां थी पहले और आज भी हैं, और ये हमारी ही जिम्मेदारी बनती है कि उन कमियों को दूर करें, क्योंकि अगर दूसरा कोई उन कमियों पर कमेंट करता है तो फिर हमें बुरा लगता है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको स्टोरी पसंद आई होगी। जल्दी ही एक और स्टोरी के साथ फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।